प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे आदर्शवादी विचारक स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचार। यस, जैसा कि मैंने यहाँ नोट किया, आदर्शवादी विचारक दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचार, लेक्चर नंबर ट्वेंटी नाइन, उनतीस, नोट करें। बेटा, हम जो चर्चा कर रहे हैं किसकी कर रहे हैं? आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन की। और आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन में हम आदर्शवादी विचारक समझा रहे हैं और आदर्शवादी विचारकों के अंतर्गत या आदर्शवादी विचारधारा के जो मुख्य समर्थक सदस्य हैं वो पांच हैं। वैसे और भी बहुत हैं लेकिन मुख्यतः पांच हैं। वो पांच कौन है? लाल, बाल, पाल। लाल मतलब लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, तीन तो ये हो गए। स्वामी दयानंद सरस्वती हो गया चार और अरविंद घोष हो गया पाँच। मैंने यहाँ नोट भी किया है, अरविंद घोष तीन मतलब लाल, बाल, पाल और सरस्वती, इसके बाद लास्ट में लिखा पाँच। मतलब कुल मिलाकर के आदर्शवादी विचारकों में हम जो महत्वपूर्ण सदस्य हैं, प्रमुख सदस्य हैं, पांच ले रहे हैं। उन पांचों को मैं एक एक करके समझाऊंगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और आज जो हम चर्चा कर रहे हैं वो स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचारों पर करेंगे। बेटा ध्यान दें, सामाजिक विचार। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो अपना सामाजिक चिंतन प्रस्तुत किया है, सामाजिक विचार दिए हैं, सामाजिक विचार स्वामी दयानंद सरस्वती के धार्मिक विचारों पर आधारित हैं। और धार्मिक विचार मैंने लेक्चर नंबर अट्ठाईस में समझा दिए हैं। अगर धार्मिक विचार आप समझ जाते हैं तो सामाजिक विचारों को समझने में दिक्कत नहीं आएगी। कारण क्योंकि धार्मिक चिंतन पर ही सामाजिक चिंतन आधारित है। मैं ये कहूँगा कि स्वामी दयानंद सरस्वती का जो सामाजिक चिंतन है वो उसके धार्मिक चिंतन पर आधारित है। मतलब धार्मिक चिंतन स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक चिंतन का आधार है। क्या है? आधार है। इसलिए सामाजिक विचारों को समझने से पहले हमें धार्मिक विचार को समझना अति आवश्यक है। इसलिए मैंने लेक्चर नंबर अट्ठाईस, अट्ठाईस में धार्मिक विचारों को ही पहले समझा दिया है। ठीक है बेटा, चलिए अब यहाँ मैंने तीन डायग्राम बना रखे हैं। ये तीन डायग्राम तो समझना नहीं है जरूरी, क्योंकि यदि ये आप नहीं समझेंगे तो आगे भले ही दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचार हों, आर्थिक विचार हों, राजनीतिक विचार हों, ये नहीं समझ पाएंगे। कैसे समझना है ध्यान दें। <clears throat> मैंने यहाँ नोट किया यूरोप भारत, क्या मतलब है बेटा इसका? आप अपने हिसाब से डायग्राम बनाएं। मैंने तो यहाँ संक्षेप में डायग्राम बनाए जिससे कि मेरे विद्यार्थियों को समझने में दिक्कत नहीं आए। बेटा इसका मतलब क्या है? यूरोप भारत मतलब यूरोप के जो आदर्शवादी विचारक हैं, जैसे हीगल है, इमैनुअल कांट है, और अगर राजनीति दर्शन के जनक की बात करते हो प्लेटो होते, प्लेटो भी एक आदर्शवादी विचारक ही थे। भले प्लेटो को ले लें, हीगल को ले लें, इमैनुअल कांट को ले लें, ये आदर्शवादी विचारक हैं। और ये जो आदर्शवादी विचारक हैं यूरोप के, ये क्या कहते हैं? ये ये कहते हैं कि विचार या चेतना ही सृष्टि का सार तत्व है। हम्म, जैसे कार्ल मार्क्स कहते हैं कि भाई पदार्थ या भौतिकता ही सृष्टि का जो है सार तत्व है। मतलब सृष्टि के मुख्यतः दो तत्व माने जाते हैं, हैं, जड़ और चेतन। तो यहाँ जो आदर्शवादी विचारक हैं वो सृष्टि का मूल तत्व किसको मानते हैं? चेतना को मानते हैं, विचार को मानते हैं। अब ये बात यूरोप के आदर्शवादी विचारक कह रहे हैं, तो इस बात को भारत के आदर्शवादी विचारकों ने स्वीकार किया है। मतलब भारत के आदर्शवादी विचारकों पर यूरोप के आदर्शवादी विचारकों का प्रभाव पड़ा है। ये बात आपको ध्यान में रखनी, इसलिए मैंने यहाँ तीर के निशान से नोट कर दिया है कि भारत के आदर्शवादियों पर यूरोप के आदर्शवादी विचारकों का प्रभाव पड़ा है। इसलिए भारत के जो ये पांच आदर्शवादी विचारक हमको आपको बता रहे हैं, लाल बाल पाल, दयानंद सरस्वती, अरविंद घोष, इन पांचों ने ये कहा है, क्या कहा है कि विचार या चेतना ही सृष्टि का सार तत्व है। मतलब आधुनिक भारत के जो आदर्शवादी विचारक हैं वो इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि विचार या चेतना ही सृष्टि का सार तत्व है। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट बात आती है, यूरोप के जो आदर्शवादी विचारक हैं वो ये कहते हैं कि प्रत्येक प्रकार की जो सामाजिक संस्था होती है वो विचार की अभिव्यक्ति है। कौन करे बेटा ये बात? यूरोप के आदर्शवादी, जैसे कि हीगल है, इमैनुअल कांट है, ये कह रहे हैं कि भाई प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था, भले वो परिवार है, भले वो परिवार है या कोई समूह है या कोई संस्था है, और भले ही वह राष्ट्र है, देश है, क्योंकि राष्ट्र है वो भी एक प्रकार की अपने आप में संस्था ही तो है। तो प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था, सामा मतलब सामाजिक संस्था, आप यहाँ नोट करेंगे, प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार की अभिव्यक्ति है। ये यूरोप के आदर्शवादी विचारक कह रहे हैं, तो इस बात को भारत के आदर्शवादी विचारकों ने भी स्वीकार किया है कि भाई प्रत्येक प्रकार की सामाजिक संस्था विचार की अभिव्यक्ति है। जैसे कि स्वामी दयानंद सरस्वती की बात आती है तो इन्होंने इन्होंने आर्य समाज नामक संस्था की स्थापना की। तो ये आर्य समाज की जो इन्होंने स्थापना की बेटा, वास्तव में ये इनके विचारों की अभिव्यक्ति है। क्यों? क्योंकि स्वामी दयानंद सरस्वती का कहना ये है कि सब कुछ वेद हैं, वेद सत्य विद्याओं का पुस्तक है, वेद प्रमाणित ग्रंथ हैं, वेद ईश्वर के द्वारा निर्मित हैं, वेद शाश्वत सत्य हैं, वेद सार्वभौमिक हैं। मतलब ये किसी भी काल विशेष से, संस्कृति विशेष से, समय विशेष से, धर्म विशेष से बंधे हुए नहीं है, जाति विशेष से बंधे हुए नहीं है, बल्कि ये पूरी मानवता के लिए, पूरी मानव जाति के लिए है।
अब दयानंद सरस्वती के ये विचार हैं, इन विचारों की अभिव्यक्ति किसमें होती है? आर्य समाज में होती है। यस, ठीक है। अब ये बातें स्पष्ट होगी। उसके बाद हम दूसरा जो डायग्राम ले रहे हैं, क्या लेंगे हम? मूल लक्ष्य। बेटा भले आप राजा राम मोहन राय को समझें, गोपाल कृष्ण गोखले को समझें, लाल बाल पाल को समझें, दयानंद सरस्वती को समझें, अरविंद घोष को समझें, मोहनदास करमचंद गांधी जी को समझें, मतलब राजा राम मोहन राय से लेकर राजा राम राजा राम मोहन राय से लेकर गांधी जी तक, गांधी जी तक का जो राजनीतिक चिंतन है, अगर इसको बेहतर तरीके से समझना है तो एक बात ध्यान रखना है, क्या कि इन सब का मूल लक्ष्य क्या है। बेटा राजा राम मोहन राय से लेकर गांधी जी तक के जो विचारक हैं, आधुनिक भारतीय विचारक हैं, इन सबका मूल लक्ष्य क्या है, इनका मूल लक्ष्य क्या है, नोट करेंगे। स्वावलंबन, स्वावलंबन की भावना जागृत करना, आत्मचेतना की भावना जागृत करना, स्वराज्य की प्राप्ति का लक्ष्य और आधुनिकता का लक्ष्य। अब ये राजा राम मोहन राय का भी लक्ष्य है और राजा राम मोहन राय से लेकर के मोहनदास करमचंद गांधी जी तक सबका लक्ष्य है, ये सबका लक्ष्य है। इसलिए इन सबका मूल लक्ष्य क्या है इसका आपको पता होना चाहिए। हालांकि स्वराज्य का जो प्रथम उद्घोषक है वो स्वामी दयानंद सरस्वती को कहा गया है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद में नेक्स्ट डायग्राम हमने बनाया है, भारत में जो स्वतंत्रता आंदोलन हुआ है उसको हम अपनी सुविधा के लिए समझने के लिए तीन कालों में विभाजित करेंगे। मतलब अट्ठारह सौ पिचासी से शुरू करेंगे। अट्ठारह सौ पिचासी शुरू क्यों करेंगे? क्योंकि अट्ठारह सौ पिचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। और भारत को आज़ादी कब मिली? उन्नीस सौ सैंतालीस को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो अट्ठारह सौ पिचासी से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो काल है स्वतंत्रता आंदोलन का, इसको तीन कालों में विभाजित करेंगे। कैसे? नंबर एक, उदार राष्ट्रीयता का काल। उदार राष्ट्रीयता का काल बेटा कहाँ से कहाँ तक है, आप नोट कर सकते हैं। उदार राष्ट्रीयता का काल है अट्ठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ पाँच। उदार राष्ट्रीयता काल का जो प्रमुख नेता है वो कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले। यस बेटा। दूसरा काल है उग्र राष्ट्रीयता का काल। उग्र राष्ट्रीयता का काल जो है इसका उन्नीस सौ छह से उन्नीस सौ उन्नीस है, उन्नीस सौ छह से उन्नीस सौ उन्नीस। उग्र राष्ट्रीयता काल के जो प्रमुख नेता हैं कौन है? लाल बाल पाल, और इनमें भी प्रमुख कौन है? लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक हैं। और तीसरा काल है राष्ट्रीयता का गांधी युग। गांधी युग कहाँ से कहाँ तक है? उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ सैंतालीस। मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन को बेहतर तरीके से समझना है तो आपको ये काल विभाजन जरूर समझ लेना चाहिए। इसके आधार पर आपको समझने में दिक्कत नहीं आएगी। मैंने उदार राष्ट्रवादी विचारधारा अच्छे से समझा दी है, उग्र राष्ट्रवादी विचारधारा भी अच्छे से समझा दी है। अभी फ़िलहाल जो हम चर्चा कर रहे हैं ये उग्र राष्ट्रीयता के काल की चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि उग्र राष्ट्रीयता के काल में ही लाल बाल पाल, अरविंद घोष और दयानन्द सरस्वती आते हैं। इन आदर्शवादी विचारकों को उग्र राष्ट्रवादी विचारक भी कहा जाता है, ये आपको नोट करना है। इन आदर्शवादी विचारकों को उग्र राष्ट्रवादी विचारक भी कहा जाता है। ठीक है बेटा, ये डायग्राम हो गए। इन डायग्रामों के आधार पर आप, मैं निश्चितता से कह रहा हूँ, राजा राम मोहन राय से लेकर मोहनदास करमचंद गांधी जी तक के चिंतन को आसानी से समझ सकते हैं। अब हम आज के लेक्चर की जो मूल बात है उसको समझाएंगे क्या कि दयानन्द सरस्वती के सामाजिक विचार क्या है। ठीक है बेटा, जैसा कि मैंने यहाँ नोट किया है सामाजिक विचार। बेटा सामाजिक विचार जो हैं, स्वामी दयानन्द सरस्वती ने सोशल सिस्टम, समाज व्यवस्था के बारे में बताया। सामाजिक विचार का मतलब समाज व्यवस्था के बारे में दयानन्द सरस्वती ने क्या कहा है। सोशल सिस्टम, समाज व्यवस्था के बारे में दयानन्द सरस्वती क्या कहना चाह रहे हैं। अब ये बात तो सत्य है कि स्वामी दयानन्द सरस्वती के समय में भारत की समाज व्यवस्था में अनगिनत कमियां थी और उन कमियों को ये किसके आधार पर दूर करने का प्रयास कर रहे हैं? वेदों के आधार पर, क्योंकि वेद ईश्वर कहते हैं, वेद प्रमाणित हैं, वेद सत्य हैं, वेद सब सत्य विद्याओं का पुस्तक है, वेद सार्वभौमिक हैं, वेदों के जो नियम हैं सार्वभौमिक हैं, वेदों के जो सिद्धांत हैं सार्वभौमिक हैं, सार्वलौकिक हैं, सार्वकालिक हैं। इसलिए समाज व्यवस्था में जो भी कमियां हैं उन सब कमियों को दयानन्द सरस्वती ने वेदों के आधार पर दूर करने का प्रयास किया है। और जो वेदों के विपरीत है, जो वेदों के विपरीत है, इसको स्वामी दयानन्द सरस्वती ने कुरीति कहा है। कुरीति कहा है, क्या कहा है? कुरीति का है, और उसको दूर करने का इन्होंने प्रयास किया है। ये आपको ध्यान रखना है। सोशल सिस्टम, समाज व्यवस्था। हाँ, यहाँ प्रश्न बनता है, what do you means by social system? Dayanand Saraswati इसकी परिभाषा नहीं दे रहे, मैं बता रहा हूँ। समाज व्यवस्था क्या है बेटा? सामाजिक संबंधों का जो ताना बाना होता है, नोट करें, सामाजिक संबंधों का जो ताना बाना होता है, सामाजिक संबंधों का जो जाल होता है, सामाजिक संबंधों का जो समुच्चय होता है, सामाजिक संबंधों का जो समुच्चय होता है, उसे ही समाज व्यवस्था कहा जाता है। वैसे सोशल सिस्टम की डेफिनेशन यदि हम कंप्लीटली लें तो फिर समाजशास्त्र में चली जाती है। समाजशास्त्र के कुछ टॉपिक्स हैं, ये मैं अलग से ज़रूर समझाने का प्रयास करूंगा। ठीक है बेटा, तो समाज व्यवस्था के बारे में दयानन्द सरस्वती के क्या विचार हैं इसको समझें। सबसे पहले तो मूल बात दो ले रहे हैं हम, क्या? स्वामी दयानन्द सरस्वती ने, जैसे इसके धार्मिक विचार मैं आपको समझा चुका हूँ, स्वामी दयानन्द सरस्वती ने धार्मिक क्षेत्र में कहा है या धार्मिक क्षेत्र के बारे में विचार देते हुए कहा है कि वेद में निहित धर्म ही सत्य हैं। मतलब स्वामी दयानन्द सरस्वती अपने धार्मिक विचार देते हुए, धार्मिक चिंतन प्रस्तुत करते हुए कह रहे हैं कि वेद में निहित धर्म ही सत्य है। मतलब इनका कहना है कि वेद में जो धर्म निहित है वो ही सत्य है और वेदों के विपरीत जो है वो क्या है, असत्य है।
वो क्या है? असत्य है। ये तो धार्मिक क्षेत्र की बात होगी। अब स्वामी दयानंद सरस्वती चूंकि हमें अध्ययन का किसका करना है, सामाजिक विचार का, तो सामाजिक क्षेत्र के बारे में क्या करें? दयानंद सरस्वती ने सामाजिक क्षेत्र में कहा है कि वैदिक समाज दर्शन तथा व्यवस्था सर्वोत्तम है। दयानंद सरस्वती ने कहा है कि जो वेदों के अंतर्गत सोशल सिस्टम का उल्लेख किया गया है, समाज व्यवस्था का उल्लेख किया गया है, वह समाज व्यवस्था, समाज दर्शन ही सर्वोत्तम है। मतलब वेदों का जो समाज दर्शन है, वेदों में जिस सामाजिक दर्शन की बात की गई है, वेदों में जिस समाज व्यवस्था की बात की गई है, वो सर्वोत्तम है, श्रेष्ठ है, उचित है। और दयानंद सरस्वती कह रहे हैं कि वेदों के समाज दर्शन के और वेदों की समाज व्यवस्था के विपरीत यदि कुछ है, विरुद्ध कुछ है, तो उसको स्वीकार नहीं किया जाना चाहिए। और इसी आधार पर स्वामी दयानंद सरस्वती ने आधुनिक भारत की समाज व्यवस्था में जो कमियां हैं, कुरीतियां हैं, उनको दूर करने की बात कही है। समझ गए? ये दोनों बातें समझना नहीं है, जरूरी है। बाकी धार्मिक चिंतन मैंने आपको समझा दिया और आज हम सामाजिक चिंतन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो दोनों सेंटेंस नोट कीजिएगा। इसके बाद मूल बात पर आते हैं हम, क्या सामाजिक चिंतन की विशेषताएं। मतलब दयानंद सरस्वती ने जो अपनी समाज व्यवस्था के बारे में, सोशल सिस्टम के बारे में विचार दिए हैं, चिंतन किया है, उसकी कुछ विशेषताएं हैं। जब तक ये विशेषताएं नहीं समझेंगे तब तक इसके मूल विचार को नहीं समझ पाएंगे। अच्छा, दयानंद सरस्वती ने जो समाज व्यवस्था के बारे में अपना चिंतन दिया है उसकी विशेषताएं क्या हैं, नोट करेंगे। सामाजिक चिंतन की विशेषताएं, मतलब समाज व्यवस्था के बारे में इन्होंने जो चिंतन दिया है, जो विचार दिए, उसकी विशेषताएं क्या हैं। तो यहाँ मैंने जो महत्वपूर्ण बातें वो नोट कर दी हैं, एक एक को समझाएंगे। सबसे पहले जो विशेषता आती है बेटा, आप चाहें तो बिंदु बना सकते हैं। सबसे पहली विशेषता आती है सामाजिक चिंतन का आधार धार्मिक चिंतन। अर्थात <clears throat> स्वामी दयानंद सरस्वती का जो सामाजिक चिंतन है, जो सामाजिक विचार हैं, उसका जो आधार वो धार्मिक चिंतन है। मतलब इन्होंने जो अपने सामाजिक विचार दिए हैं वो धार्मिक विचारों पर दिए हैं। मतलब इनके सामाजिक विचारों का आधार इनके धार्मिक विचार हैं। क्या है? इनके धार्मिक विचार है। पहली विशेषता ये होगी। दूसरी जो विशेषता है बेटा, दूसरी विशेषता ये है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने वास्तविक रूप में देखा जाए तो बुद्धि, विवेक एवं तर्क के दृष्टिकोण का समर्थन किया है। अर्थात इनका कहना ही है कि समाज व्यवस्था के अंतर्गत उन्हीं नियमों को माना जाएगा जो नियम बुद्धि, विवेक एवं तर्क के दृष्टिकोण से सही हो। केवल अंधविश्वास के आधार पर, आस्था श्रद्धा के आधार पर किसी बात को नहीं माना जाएगा, केवल बुद्धि, विवेक एवं तर्क के दृष्टिकोण के आधार पर इसको माना जाएगा। बेटा तीसरी इसकी जो विशेषता है दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचारों की, बेटा नोट करना है, ये बात समझ आएंगे फिर आगे कोई दिक्कत नहीं है हमें इनकी इसकी जो चिंतन है उसको समझने में। अगला है सामाजिक चिंतन का मूल स्रोत भारतीय है। मतलब यस, स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो अपना सामाजिक चिंतन दिया है ना, उस सामाजिक चिंतन का मूल जो स्रोत है वो भारतीय है। मतलब इसके सामाजिक विचारों का स्रोत पश्चिम नहीं है, पश्चिम के विचार नहीं है, बल्कि भारत का ही जो प्राचीन परंपराएं हैं, संस्कृति है, वो इसके चिंतन का आधार है। इसलिए हम नोट किया सामाजिक चिंतन का मूल स्रोत भारतीय है। मतलब इनके सामाजिक विचारों का जो स्रोत है वो भारतीय ही है, ना कि पश्चिमी। ठीक है बेटा। चौथी विशेषता है धार्मिक सुधारों की मदद से सामाजिक सुधार संभव। स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचार की जो चौथी विशेषता है वो ये है कि धार्मिक सुधारों की मदद से सामाजिक सुधार संभव। मतलब इन्होंने कहा है कि धार्मिक क्षेत्र में यदि सुधार किए जाएंगे तो धार्मिक क्षेत्र में जब सुधार किए जाएंगे तो उन सुधारों से सामाजिक क्षेत्र में भी सुधार होगा। समाज व्यवस्था में जो भी कमियां हैं, जो भी कुरीतियां हैं, जो भी अव्यवस्थाएं हैं, उन सब अव्यवस्थाओं को जब हम धार्मिक क्षेत्र में सुधार कर लेंगे, धार्मिक व्यवस्था में सुधार कर लेंगे, तो निश्चित रूप में समाज व्यवस्था में, सामाजिक क्षेत्र में भी सुधार होगा। ये इसकी विशेषता होगी। तो ये चार बिंदु ऐसे हैं जिसके आधार पर आप ये बता सकते हैं कि स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक चिंतन की विशेषताएं क्या हैं। और जब ये विशेषताएं समझ जाएंगे तो निश्चित रूप में दयानंद सरस्वती के क्या सामाजिक विचार है इसको समझने में दिक्कत नहीं आएगी। जैसा कि हम देखेंगे, हमने लिखा है सामाजिक चिंतन के प्रमुख पक्ष क्या है। मतलब दयानन्द सरस्वती के जो सामाजिक चिंतन, इसके प्रमुख पक्ष क्या हैं, कौन कौन से पक्ष में इन्होंने अपने विचार दिए हैं। नंबर एक, नैतिक मूल्यों वाली आदर्श सामाजिक व्यवस्था की स्थापना का समर्थन। मतलब स्वामी दयानंद सरस्वती ने जिस समाज व्यवस्था की स्थापना की बात की है उस समाज व्यवस्था का जो आधार होगा वो नैतिक मूल्य होगा। इसलिए हमने नोट किया नैतिक मूल्यों वाली आदर्श सामाजिक व्यवस्था की स्थापना का समर्थन किया है। मतलब इन्होंने एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था का समर्थन किया है जिसका आधार नैतिक मूल्य होंगे। इसलिए दयानन्द सरस्वती ने अपनी समाज व्यवस्था के अंतर्गत शिष्टाचार, यम, नियम और संस्कार की बात की। इनका कहना है कि समाज व्यवस्था के अंतर्गत शिष्टाचार, यम, नियम और संस्कार होने चाहिए। शिष्टाचार, अगर आप इन चारों को नोट करना चाहते हैं तो एक एक को नोट करते चलेंगे। शिष्टाचार का मतलब होता है कि शिष्टजनों द्वारा अपनाया जाने वाला आचरण। यम का अर्थ होता है जीवन में सत्य, निष्ठा और अहिंसा का प्रयोग। और नियम का अर्थ है सोच, संतोष, तप। और संस्कार का अर्थ है मतलब संस्कार उसके उस महत्वपूर्ण तत्व को कहते हैं जिसे शरीर, मन और आत्मा उत्तम हो। शरीर, मन और आत्मा उत्तम हो, शरीर, मन, आत्मा उत्तम हो, उसको संस्कार कहा जाता है। तो ये जो <clears throat> चार बातें बताई इसको आप नोट कर लेंगे। शिष्टाचार नोट करें, मैं एक तरफ हो जाता हूँ। शिष्टाचार, यम, नियम, संस्कार, इसका मतलब ये है कि इन्होंने नैतिक मूल्यों वाली आदर्श सामाजिक व्यवस्था की स्थापना का समर्थन। देखिएगा अब कितनी महत्वपूर्ण बात है, मतलब ये एक ऐसी समाज व्यवस्था की बात कर रहे हैं जिसका आधार नैतिक मूल्य हो। यार मैं ये कहूँगा कि आज, आज इस समय, इस समय, इस समय स्वामी दयानन्द सरस्वती ने जो सामाजिक क्षेत्र के अंतर्गत समाज व्यवस्था के बारे में विचार दिए, जो पहला पक्ष रखा है, आज के समय, आज के समय, आज के दिन इसकी ज़्यादा आवश्यकता है कि जो हमारी समाज व्यवस्था है उस समाज व्यवस्था में नैतिक मूल्यों का पतन होता जा रहा है। जबकि दयानन्द सरस्वती ने क्या कहा है कि नैतिक मूल्यों वाली आदर्श सामाजिक व्यवस्था होनी चाहिए, जबकि आज की समाज व्यवस्था में नैतिक मूल्यों का पतन होता जा रहा है। आप स्वयं देख सकते हैं, इसमें मुझे ज़्यादा समझाने की आवश्यकता नहीं है। दूसरा है व्यक्ति की स्वतंत्रता एवं सामाजिक हित संबंधी विचार। स्वामी दयानन्द सरस्वती ने व्यक्ति की स्वतंत्रता एवं सामाजिक हित संबंधी विचार भी रखे हैं। इन्होंने अपनी समाज व्यवस्था के बारे में विचार देते हुए कहा है कि भाई समाज के अंतर्गत व्यक्ति को स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए, लेकिन स्वतंत्रता का मतलब यहाँ स्वच्छंदता नहीं लिया है इन्होंने, मर्यादित स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं और सामाजिक हित की बात की इन्होंने। कैसे? जैसे स्वामी दयानन्द सरस्वती कह रहे हैं, स्वयं स्वामी दयानन्द सरस्वती कह रहे हैं, मैं क्या बोल रहा हूँ, स्वयं स्वामी दयानन्द सरस्वती कह रहे हैं, इंटरनोट को में लिया मैंने, सब मनुष्यों को सामाजिक सर्वहितकारी नियमों के पालन में परतंत्र रहना चाहिए और प्रत्येक हितकारी नियम में सब स्वतंत्र रहें। इसका मतलब यहाँ इन्होंने व्यक्ति की जो स्वतंत्रता है सामाजिक क्षेत्र में उसको अमर्यादित नहीं माना है बल्कि मर्यादित माना है। और इसके बाद में अगली बात दयानन्द सरस्वती कह रहे हैं, दयानन्द सरस्वती कह रहे हैं कि प्रत्येक को अपनी उन्नति में संतुष्ट नहीं होना चाहिए बल्कि दूसरे की उन्नति करके संतुष्ट होना चाहिए। दूसरे की उन्नति में ही सबका विकास होता है। इसको पूरा नोट कर लेंगे, ये भी दयानन्द सरस्वती ने कहा है। तीसरा है परंपरागत जाति व्यवस्था का विरोध और वैदिक वर्ण व्यवस्था का समर्थन। बेटा समझें, परंपरागत जाति व्यवस्था का विरोध और वैदिक वर्ण व्यवस्था का समर्थन। वैदिक वर्ण व्यवस्था मतलब वेदों के अंतर्गत वर्ण व्यवस्था की बात आती है तो वर्ण कितने बताए जाते हैं? चार। क्या वर्ण कितने बताए जाते हैं? चार। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो इन्होंने परंपरागत जाति व्यवस्था का तो विरोध किया और वर्ण व्यवस्था का समर्थन किया। दयानन्द सरस्वती ने कहा कि जो जाति व्यवस्था है वो अवैज्ञानिक है, अबौद्धिक है और अवैदिक है। मतलब दयानन्द सरस्वती का कहना है कि जो जाति व्यवस्था है वह अवैज्ञानिक है, मतलब वैज्ञानिक नहीं है, अबौद्धिक है मतलब बौद्धिक नहीं है। हुँ? इसी के साथ में कहेंगे अवैदिक है मतलब वेदों में इसका कहीं उल्लेख नहीं किया गया। तो इसके आधार पर इन्होंने वर्ण व्यवस्था का तो समर्थन किया है लेकिन जाति व्यवस्था का विरोध किया है। किसके संदर्भ में? समाज व्यवस्था के संदर्भ की भी सोशल सिस्टम जो है, समाज व्यवस्था जो है, इसमें जो जाति व्यवस्था है उस जाति व्यवस्था के उन्होंने विरोध किया है और इसके साथ में जो वर्ण व्यवस्था है, वर्ण व्यवस्था है उसका समर्थन किया। मतलब ये एक ऐसी समाज व्यवस्था की बात कर रहे हैं। चौथा है वैदिक आश्रम व्यवस्था का समर्थन। स्वामी दयानन्द सरस्वती ने समाज व्यवस्था के बारे में अपना चिंतन प्रस्तुत करते हुए वैदिक आश्रम व्यवस्था का समर्थन किया है। मतलब वेदों के अंतर्गत जो चार आश्रमों का उल्लेख किया गया है उन चारों आश्रमों का जो है इन्होंने समर्थन किया है। जरा ध्यान दें, क्यों? क्योंकि स्वामी दयानंद सरस्वती ने सबसे पहले कहा है कि जो चार पुरुषार्थ वेदों के अंतर्गत इसका उल्लेख भी किया गया है कि भी चार पुरुषार्थों की बात की जाती है व्यक्ति के लिए। क्या क्या? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये चार पुरुषार्थ हो गए। इन चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति आश्रम व्यवस्था का पालन करने में ही हो सकती है। तो मैंने यहाँ लिखा है पुरुषार्थ मतलब चार पुरुषार्थों की बात की इन्होंने, चार पुरुषार्थों का समर्थन किया इन्होंने, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। और इसके साथ में उन्होंने कहा कि भी चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति तभी होगी जबकि आश्रम व्यवस्था का पालन किया जाए। अब ये चार आश्रम कौन कौन से हैं? यस, ब्रह्मचर्य आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम, संन्यास आश्रम। प्रत्येक आश्रम 25 25 25 वर्ष का होगा। 25 वर्ष, 25 वर्ष, 25 वर्ष, 25 वर्ष। उस समय मनुष्य की औसत आयु 100 वर्ष मानी जाती थी कि भाई 25-25 वर्ष के हिसाब से चार आश्रम है, मनुष्य इसके हिसाब से अपना जीवन व्यतीत करता है तो इससे उसे चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति भी होती है, मतलब धर्म, अर्थ, काम और अंत में मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। स्वामी दयानंद सरस्वती का ये कहना है। पांचवा है सामाजिक कुरीतियों एवं अन्य, नोट करें, एवं अन्य अंधविश्वासों का पूर्ण विरोध। मैं फिर से बोल रहा हूँ, सामाजिक कुरीतियों एवं अंधविश्वासों का पूर्ण विरोध। अब जरा नोट करें यहाँ, मतलब स्वामी दयानंद सरस्वती ने जब ये स्पष्ट कह दिया कि वेदों के विरुद्ध कोई भी सिद्धांत है उसको स्वीकार नहीं किया जाएगा, और अगर वेदों के विरुद्ध कुछ है तो वास्तविक रूप में वह असत्य है। और स्वामी दयानंद सरस्वती ने इसी आधार पर सामाजिक क्षेत्र में जो विभिन्न प्रकार की कुरीतियाँ थी, जैसे उस समय हम कहेंगे कि जाति व्यवस्था, जाति व्यवस्था थी, बहुविवाह होते थे, बाल विवाह होते थे, इन सब का इन्होंने जो है पूर्ण रूप में विरोध किया। किसके आधार पर? वेदों के आधार पर। छठा है स्त्रियों के सम्मान एवं उत्थान का समर्थन। बेटा स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्त्रियों के सम्मान एवं उत्थान का भी समर्थन किया है। इनका कहना है कि कोई भी समाज व्यवस्था श्रेष्ठ समाज व्यवस्था तभी हो सकती है जब उस समाज व्यवस्था के अंतर्गत चूंकि स्त्रियां जनशक्ति का आधा भाग होती हैं, वो एक अलग बात है, उतार चढ़ाव आता रहता है, लेकिन आदि शक्ति मानी जाती है, राष्ट्र की आदि शक्ति मानी जाती है। और जब राष्ट्र की आदि शक्ति का अपमान किया जा रहा है तो वह राष्ट्र कभी भी विकसित राष्ट्र नहीं हो सकता, विकास कर ही नहीं सकता। इसलिए कह रहे हैं कि स्त्रियों का सम्मान हो और उनके उत्थान का इन्होंने समर्थन किया। अब इसके बारे में उन्होंने क्या कहा है? सबसे पहले कहा है दयानंद ने कि स्त्री और पुरुषों में किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, समानता की बात की जानी चाहिए। बेटा आप जरा गौर कीजिएगा, चूँकि स्वामी दयानंद सरस्वती अरविंद घोष, लाल बाल पाल, ये सारे के सारे यूरोप के आदर्शवादी विचारधारा से प्रभावित हैं। और यूरोप के आदर्शवादी विचारधारा की बात करते हैं, पश्चिम के आदर्शवादी विचारधारा की बात करते हैं। और शुरुआती यदि हम प्लेटो से लेते हैं तो प्लेटो ने सबसे पहले ये बात कही थी कि महिला और पुरुष किसी भी दृष्टि से मतलब जो है एक दूसरे से असमान नहीं है, मतलब महिला और पुरुष में किसी भी किसी भी दृष्टि से कोई अंतर नहीं है। प्लेटो ने साफ कह दिया था अपनी रचना रिपब्लिक में। तो आप देखिएगा दयानन्द सरस्वती इस बात को कह रहे हैं, जबकि ये वेदों के आधार पर कह रहे हैं। अगला है, दयानन्द सरस्वती ने बाल विवाह का विरोध किया, बेमेल विवाह का विरोध किया और बहु विवाह मतलब एक पुरुष अनेकों विवाह करे, बहु विवाह का भी इन्होंने विरोध किया। अब इन छह बिंदुओं के आधार पर आप स्वयं देख सकते हैं कि दयानन्द सरस्वती किस तरह की समाज व्यवस्था चाहते थे। ठीक है बेटा, इसके बाद निष्कर्ष निकाल लेते हैं। अभी तक हमने जो पढ़ा है निष्कर्ष ये निकलेगा कि जो स्वामी दयानन्द सरस्वती हैं, जैसे हमने यहाँ कहा है कि सामाजिक चिंतन का मूल स्रोत भारतीय, बात सत्य है कि इनके सामाजिक चिंतन का मूल स्रोत भारतीय है, लेकिन फिर भी पश्चिम की जो श्रेष्ठ बातें हैं उनको स्वीकार करने के लिए इन्होंने मना नहीं किया है। कैसे देखें, यूरोप वासियों के भी उत्तम गुणों को अपनाना चाहिए। मतलब स्वामी दयानन्द सरस्वती ने कहा कि सामाजिक क्षेत्र में समाज व्यवस्था में सुधार करने के लिए यदि पश्चिम में कुछ उचित बातें हैं, सर्वोत्तम बातें हैं, श्रेष्ठ बातें हैं तो उनको स्वीकार करना चाहिए, क्योंकि क्योंकि श्रेष्ठ सिद्धांतों का किसी ने ठेका नहीं ले रखा है। श्रेष्ठ सिद्धांत किसी के पिता की बपोती नहीं है। श्रेष्ठ सिद्धांतों को किसी भी देश के द्वारा स्वीकार किया जा सकता है। यस, जैसे बाल विवाह का अभाव, दोनों के सहयोग से विवाह। अब पश्चिम में क्या है, बाल विवाह का अभाव है, तो दयानन्द सरस्वती ने कहा कि इस बात को भारत में भी स्वीकार कर लो, कहाँ बुराई है। और पश्चिम में महिला और पुरुष दोनों के सहयोग से विवाह होता है, दोनों के सहयोग से, दोनों की सहमति हो तो विवाह होगा। तो दयानन्द सरस्वती ने कहा कि इस बात को भारत में स्वीकार करो, कहाँ बुराई है। मतलब इनका कहना है कि यूरोप वासियों के भी उत्तम गुणों को अपना लेना चाहिए। भारत में किसमें, समाज व्यवस्था में, सोशल सिस्टम में जो कमियां हैं उन कमियों को दूर करने के लिए यदि पश्चिम में कोई अच्छी बात मिलती है तो उसको स्वीकार कीजिएगा। इन्होंने ये नहीं कहा कि नहीं बिल्कुल भी नहीं, स्वीकार कीजिएगा। ये इसका निष्कर्ष है। नेक्स्ट बात है, सामाजिक चिंतन का मूल स्रोत भारतीय था। हालांकि ये बात सत्य है, स्वामी दयानन्द सरस्वती कह रहे हैं कि यूरोप वासियों के उत्तम गुणों को स्वीकार करो, लेकिन फिर भी दयानन्द सरस्वती के सामाजिक चिंतन का जो मूल स्रोत है वो भारतीय ही था। और भारतीय में भी क्या था, वेद थे। क्या था, वेद। वेदों के आधार पर उन्होंने अपनी समाज व्यवस्था के बारे में अपने विचार दिए हैं। ठीक है बेटा, जैसा कि मोहनदास करमचंद गांधी जी कह रहे हैं, नोट करेंगे, गांधी जी ने कहा है, दयानंद ने अस्पृश्यता रूपी कलंक को धोने का प्रयत्न किया। मतलब मोहनदास करमचंद गांधी जी ने कह दिया स्पष्ट रूप में कि यदि अस्पृश्यता रूपी कलंक को धोने का प्रयास किसी ने किया है तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया है। दूसरा है रोमिया रोला के शब्दों में, नोट करें, रोमिया रोला के शब्दों में स्त्रियों की दुर्दशा के निवारण के लिए स्वामी दयानंद सरस्वती ने बड़ी उदारता और वीरता के साथ कार्य किया है। जरा देखिएगा आप, फिर से बोल रहा हूँ, रोमिया रोला कह रहे हैं ये स्त्रियों के बारे में इन्होंने क्या कुछ किया है, महिलाओं के बारे में क्या कुछ किया है। अगर आप पश्चिम का अध्ययन करते तो उसके अंतर्गत प्लेटो का नाम सबसे पहले आता है कि प्लेटो ने साफ कह दिया कि महिला और पुरुष में किसी दृष्टि से कोई अंतर नहीं है। और प्लेटो के बाद में आगे जाकर के J S Mill, John Stuart Mill, on liberty पुस्तक के अंतर्गत स्पष्ट रूप में इन सब बातों को उल्लेख किया है। मतलब प्लेटो के बाद में यदि महिला की स्वतंत्रता, महिला और पुरुष की समानता की बात किसी ने की है तो जी एस मिल ने की है। और मैं तो ये कहूँगा कि नारीवाद को आपको अच्छे से समझना है, नारीवादी आंदोलन को अच्छे से समझना है, नारी सशक्तिकरण विचारधारा को अच्छे से समझना है, तो इसके लिए आपको प्लेटो और जे एस मिल को समझना ही पड़ेगा। यदि आप नारीवाद का अध्ययन करें तो प्लेटो और जे एस मिल का नाम आएगा, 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 मैं दावे के साथ कह रहा हूँ ये बात। और यदि प्लेटो का नाम और जे एस मिल का नाम नहीं आ रहा तो आप नारीवाद की अवधारणा को समझ ही नहीं सकते हैं। यस, रोमे रोला कह रहे हैं कि स्त्रियों की दुर्दशा, स्त्रियों की, महिलाओं की दुर्दशा के निवारण के लिए दयानंद ने, दयानंद मतलब स्वामी दयानंद सरस्वती, दयानंद ने बड़ी उदारता और वीरता के साथ कार्य किया। यही, यही स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचारों का निचोड़ है। यस, ये हो गया दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचार। मुझे पूरा विश्वास है मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थी, आप स्वामी दयानंद सरस्वती के जो सामाजिक विचार हैं, मतलब समाज व्यवस्था के बारे में इन्होंने क्या कुछ कहा है, इनका क्या सामाजिक चिंतन है, ये बात अच्छे से समझ गए होंगे। यस बेटा, okay, thank you very much, thank you very much.